Improve Your Vocabulary के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी हम कोई वीडियो डाले आपको तुरंट नोटिफिकेशन मिले अगर आप इस वीडियो का PDF चाहते हैं क्योंकि PDF में मैं काफी सारी additional information भी include करती हूँ इस वीडियो का PDF पाने के लिए आप Pinnacle Learning App को डाउनलोड करें Pinnacle Learning App पर हम बहुत सारे वीडियो, PDF, Quizzes वगेरा जो है वो upload करते हैं जो लिंक है Pinnacle Learning Android App का वो नीचे आपको description box में मिल जाएगा और अधिक जानकारी के लिए आप इस नमबर पर कॉल कर सकते हैं चलिए शुरुआत करते हैं अलफबिट C से हिंदी मीडियम में हमारा पहला वर्ड क्या है? हमारा पहला वर्ड जो है, वो है clumsy clumsy मतलब क्या होता है? clumsy मतलब ऐसा होता है हम बहुत लोग के बारे में ऐसा कहते हैं इसको कोई काम धंग से करना ही नहीं आता प्लेट रख्याओ कीचन में खाना खाने के बाद रस्ते में ही प्लेट गिरा देगा इस टेबल को जड़ा सीधा कर दो, टेबल के नीचे खुद ही गिर जाएगा ये देखो क्या ये बंदा clumsy है? yes, ये clumsy है ठीक है? तो जो लोग धंग से कोई काम न कर पाएं उनको हम कहते हैं clumsy, awkward, awkward होता है अजीब, गंदा, graceless, जिसमें grace नहो, unskilled, inept ये सभी clumsy के synonyms है opposite होंगे expert, expert होता है mahir, dexterous mahir तभी तो हमने एक word बताया है न, मैंने आपको एफ वीडियो में भी बताया था ambidextrous, दोनों हातों को इस्तमाल करने में mahir हो raman is very clumsy and often drops things, raman बहुत clumsy है और अकसर चीजे गिरा देता है अगला है हमारा course, c-o-a-r-s-e course course का मतलब होता है मोटा और ये केवल अनाज के लिए इस्तमाल होता है ये शब्द, आप किसी भी व्यक्ती, अगर कोई व्यक्ती मोटा है ये नहीं कह सकते, he is very coarse coarse grains होते हैं, ये देखो, यहाँ पर ये सारे मोटे अनाज है यहाँ राजमा भी है, आपका, यहाँ पर मोटी डाले भी है ठीक है, तो crude, rough, uncivilized course का मतलब असब ये unpolished से है तो rough, uncivilized, uncouth, crude ये सभी course है opposite होंगे हमारे smooth, refined और sophisticated course grains are beneficial for health ये सभी जो course grains हैं, ये हमारी सेहत के लिए लाबदायक है फिर हमारा word है charming charming, charming का मतलब क्या होता है charming का मतलब होता है attractive ओके, और इसमें ये word है arm, a, r, m, arm अगर कोई charming होता है तो हम उसके कंदे पर अपना arm रखना चाहते हैं क्योंकि वो बहुत attractive है Cinderella, आपने जरूर Cinderella की कहानी सुनी होगी Cinderella इतनी charming थी कि प्रिंस ने सारी रात उसके साथ डांस किया तो delightful, enchanting, attractive, appealing, lovely ये सभी charming के synonyms है opposite होंगे offensive, आपती जनक होता है repellent, जिसको देखकर हमारा मन हट जाए, terrifying, dravna the charming lady dances very well अगर कोई बहुत अच्छा डांस करता है तो हम कह सकते हैं कि बड़ा charming है अगर कोई बहुत अच्छे से बात करना जानते हैं भी लोग होते हैं, बातों बातों में आपका दिल जीत लेते हैं वो भी charming होते हैं, ओके आगे चलते हैं, आगे है हमारा kios इस word का pronunciation है kios kios का मतलब होता है अफरा तफरी, क्या आपको इसको देखकर लग रहा है कि घर में पूरी अफरा तफरी मची है येस क्योंकि छोटे बच्चों का एक कमरा साफ करने आई है, जहां खिलोने जो है सारे जमीन पर है अधिकतर घरों में जो सुबह का समय होता है सुबह 6 बजे से लेकर 9 बजे तक complete kios होता है पूरी अफरा तफरी, बच्चों को स्कूल जाना है हजबन का टिफन पाक करना है, ब्रेक्फिस तयार करना है मुझे भी तो आफिस जाना है, मुझे कल बहुष ने डाता था मैं रोज लेट हो जाती हूँ तो there is a complete kios confusion, disarray, jumble ठीक है, disorder ये सभी है अफरा तफरी, opposite होगा इसका काम, इसी में हमने किया है न, काम शान्ती वाला harmony, harmony भी होता है जब ताल मिल ठीक बैढ़ गया हो, order chain snatching created a kios in the city कभी-कभी आप अपने शहर में सुनेंगे न, कि अचानक से बहुत बच्चे गिणाप हो रहे हैं, या अचानक से कोई बच्चे उठाने वाला ग्याएंग आप सुनेंगे अचानक से कि एक chain snatching की घटनाएं बहुत बढ़ गई है तो यह क्या create करती है जो शहर के लोगों के बीच यह kios create करती है, यह panic create करती है तो kios, okay, next word next word है हमारा commence, c-o-m-m-e-n-c-e commence, ठीक है, commence का मतलब होता है शुरुआत, जब आप किसी चीज की शुरुआत कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर जो race है, वो commence होने वाली है वो शुरू होने वाली है, या फिर वो हो चुकी है तो begin, embark, inaugurate, inaugurate होता है किसी चीज का उदगाटन, okay initiate, शुरुआत, launch launch होते है stores launch होते है, book launch होती है undertake, शुरुआत करना इसको opposite होगा, cease, देखिए इसी list में हमने cease किया, cease का मतलब होता है, रुकना, थमना finish, खतम करना, end, sum up करना, example the marathon commences from Gandhi park, जो marathon है, वो Gandhi park से शुरू होगी compel, compel होता है मजबूर करना, ठीक है मजबूर करना, कोहर्स दबाव डालना pressure डालना, force डालना impede, रोकना, obstruct बाधा unless compelled him to stay at home, उसकी जो बिमारी थी, उसने उसको मजबूर किया कि वो घर पर ही रहे अगला शब्द है हमारा complain, complain तो बड़ा simple सा शब्द आपने सुना होगा, complain का मतलब होता है, शिकायत करना याद रखना, students कि ये एक verb है ये एक क्रिया है, ठीक है जो ये शब्द है, complaint P-L-A-I-N-T complaint ये एक नाउन है I have lodged a complaint against him in the police station तो grouch, grump, wine fret, fuss, grieve, ये सभी synonyms हैं, और opposite होगे upload तारीफ करना, comment प्रशंसा करना praise प्रशंसा करना जब आप अपना काम सही समय पर commence करते हैं तो लोग आपको comment करते हैं, खासकर आपकी mother जो हमेशा कहती रहती है, हमेशा लेटी है ये, ठीक है The customer complained about the poor service by the hotel staff ठीक है, ये है हमारा word अगला शब्द क्या है अगला शब्द है complex complex होता है, बहुत ही जटल एक बड़ा सा shopping complex आपने देखा होगा उसमें आपके लिए address ढूड़ना बड़ा ही मुश्किल और जटल होता है क्योंकि बहुत सारी चोटी-चोटी shops होती है तो complicated, intricate ये जो है, इसके synonyms है और opposite होगा evident जो सपष्ट दिखे, obvious, clear, plain ये देखो, ये बहुत ही complex नौट है, बहुत ही जटलता से बांदी हुई गाट है the problem is too complex for me to solve ये जो मुश्किल है, ये बहुत जटल है मेरे लिए हल करने के लिए last two words हम करते हैं हमारे words हैं यहाँ पर cowardice cowardice होती है, कायर था क्या बिल्ली कायर है, बिल्कुल कायर है ये देखिए, दुनिया वर के चुहे नीचे देखर बिल्ली जो है, डर्क हमारे प्रेड पर चड़ी हुई है हमारा word क्या है, हमारा word है coward, ये जो cowardice है ये noun है, ठीक है ये सारे यहाँ पर timidity, unmanliness opposite होगी, bravery, bravery होती है वीरता, courage होती है, himmat fearlessness, जो डरे नहीं the cat showed cowardice and climbed up the tree वाव, देखो, चुहें हम्मत है मुझे पिक्चर बहुत ही जबरदस लगी, बहुत बढ़िया unity strength display कर रहा है कि जब बहुत सारे चुहें हो गए तो विली विडर के हमारे पेड़ के ऊपर चड़ गई इसमें, इस वीडियो में हमने एक और चुहां देखा, जो helmet लगाया हुए था तो वह वाला चुहां कैसा था, वो cautious था credible credible होता है, विश्वस्निया विश्वस्निया का मतलब होता है बिलीवबल, जिस पर हम विश्वास कर सकते है, चीक है माल लीजें आपसे बोलती हूँ, प्लीज मुझे 2000 रुपे उधार दे दो मैं तुम्हें कल लॉटा दूँगी, तो आप मुझे दे देते हैं और निक्स दे में आपके 2000 रुपे लॉटा देती हूँ तो मेरी reputation कैसी है, मेरी reputation credible है लेकिन माल लीजें आपसे लेती हूँ और फिर लोटा नहीं पाती हूँ तो फिर क्या आप मेरी बात पर विश्वास करेंगे, नहीं फिर आपको लगेगा कि नहीं, इस पर विश्वास नहीं किया जा सकता लेकिन यह incredible नहीं हो जाएगा आप इसके पहले iron लगाकर इसका उल्टा मत बनाना credible होता है believable ओके लोग उधार चीजे कब देते हैं लोग credit पर चीजे कब देते हैं जब सामने वाली की reputation believable हो opposite होंगे हमारे unlikely संभावना नहीं है improbable संभावना नहीं है the club must nominate a credible leader credible trustworthiness यह देखी यह दोनों लोग जो हाथ मिला रहे हैं इनके बीच में समझाता हो रहा है और यह कह रहे हैं keep your word अपनी बात से पीछे मत हटना आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और PDF और वीडियो के लिए आप पिनाकल लर्निंग आप जो है वो डाउनलोड करें इसके अलावा अगर आप कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप इस नंबर पर भी संपर कर सकते हैं I wish you all the best देखने के लिए धन्यवाद, bye bye